नमस्कार, मैं Chandrabhan Prajapati, lecturer mechanical engineering, government polytechnic Bargarh Chitrakoot, एक बार पुनः आप सभी का अपने YouTube channel polytechnic Libre learning में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। तो बच्चों, CBT टेस्ट से आपको अभ्यस्त कराने के लिए ये मेरा दूसरा वीडियो है और ये जो वीडियो मैं आपको इस समय दिखा रहा हूँ ये UPSC द्वारा जो डेमो वर्जन बताया गया है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ और इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं दे रहा हूँ, तो आप उस पर क्लिक करके वीडियो देखने के बाद उस पर क्लिक करके आप स्वयं भी प्रैक्टिस करके देख लीजिए। तो पॉलीटेक्निक परीक्षा जो होनी है तो उसके लिए आपको लिंक आएगा, उस पर भी आप प्रैक्टिस कर लीजिए। लेकिन आप जानते हैं कि जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाएँ होनी है वो ये एसएससी कराता है, यूपीएससी, यूपीपीएससी, इसी तरह से अलग अलग यूपीपीएससी हो गया, एमपीपीएससी, अलग अलग जो स्टेट्स हैं उनकी अलग अलग एजेंसियाँ होती हैं, जैसे यूपी ट्रिपल एससी है, तो अलग अलग एजेंसियों द्वारा ये परीक्षाएँ प्रतियोगी CBT टेस्ट की कराई जाती हैं। तो कुछ छात्रों ने मुझे पूछा था मैसेज करके कि सर अगर कोई सॉफ्टवेयर चेंज हो जाता है या एजेंसी बदलती है, जैसे UPSC कराती है तो कैसे कराती है। पिछली बार मैंने उत्तराखंड का यू ट्रिपल एस सी जो बोर्ड है उसके द्वारा जो डेमो वर्जन है वो दिखाया था। तो ये UPSC का जो वर्जन है डेमो वो मैं आपको दिखा रहा हूँ CBT टेस्ट का। तो इसमें कुछ चीज़ें अच्छी हैं, शुरुआत से मैं आपको इसमें दिखा रहा हूँ कि लॉगिन कैसे करते हैं। तो यहाँ अगर ऊपर देखिए तो सिस्टम का नाम लिखा हुआ है, सिस्टम का नाम जैसे सी जीरो जीरो वन है, तो ये सिस्टम का नाम होता है, कंप्यूटर जो होता है उसका नाम है, उसकी एक पहचान संख्या अंकित कर दी जाती है। जैसे आप जो परीक्षा देने के लिए जाते हैं तो कोई कंप्यूटर सेंटर होता है या कोई इंस्टीट्यूट होता है जहाँ पे लैब होती है कंप्यूटर की, तो 25 कंप्यूटर हैं तो मान लीजिए नाम डाल देते हैं C zero zero one, C zero zero two, तो आपको जो सिस्टम मिलता है उसका नाम यहाँ पे लिखा होगा सी जीरो जीरो वन या कुछ भी हो सकता है जो वहाँ पे नाम उन्होंने दिए होंगे। इसके अलावा यहाँ आप देखिए जब आप जाएंगे तो यहाँ पर ये कैंडिडेट का नाम ये देखिए लिखा है, ये क्या लिखा है, जॉन स्मिथ। तो यहाँ पर आपका नाम लिखा होगा, जैसे आपको जॉन स्मिथ लिखा हो जी, जॉन स्मिथ की ये आपकी फ़ोटो लगी हुई है, तो यहाँ पर आपकी फ़ोटो दिखाई देगी। तो ये फ़ोटो बच्चों आपको वो दिखाई देगी जो आपने यूराइज पोर्टल पर परीक्षा फॉर्म में दी हुई थी और आपका नाम यहाँ पर प्रदर्शित होगा। और यहाँ पर लिखा मॉक एग्जाम, तो ये तो मॉक एग्जाम है इसलिए लिखा हुआ है मॉक मीन्स छद्म एग्जाम, मतलब प्रैक्टिस कराने के लिए जो परीक्षा कराई जाती है। तो यहाँ पर देखिए लॉगिन लिखा है, तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको दिया रहेगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे मेल में हम ईमेल को खोलते हैं जीमेल का तो या किसी अन्य का याहू का, तो उसमें यूज़र आईडी पासवर्ड डालते हैं। तो यूज़र आईडी देखिए जैसे डबल वन डबल वन वन यानी वन वन पाँच बार है, तो ये आपका क्या है यूज़र आईडी है और पासवर्ड यहाँ पर है। तो यहाँ पर यूज़र आईडी लिख देते हैं, पासवर्ड आपका एंटर कर देते हैं। तो उसके बाद फिर हम क्या करते हैं लॉगिन कर लेते हैं। देखिए साइन इन का ऑप्शन दिया है, ये जो कीबोर्ड का ऑप्शन दिया है इसको जब हम क्लिक करेंगे तो देखिए कीबोर्ड खुलकर आ जाता है। तो इसमें जो भी आपका स्पेशल सिंबल है या अल्फ़ाबेट्स हैं जो भी है तो आप इंटर कर सकते हैं, फिर यहाँ से क्रॉस करके हटा सकते हैं। इसी तरह से पासवर्ड में ये आपका कीबोर्ड, आपका वर्चुअल कीबोर्ड इसको बोलते हैं, ये आपका इस तरह से आ जाता है। तो बच्चों जब आपने यूज़र आईडी डाल दिया, इसमें पहले से पड़ा है क्योंकि ये डेमो है, पासवर्ड आपका पहले से पड़ा हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक कर देना आपको साइन इन पे। ये साइन इन पे मैंने क्लिक कर दिया।
अब ये देखिए इस तरह से प्रोसेसिंग हो रहा है और आपके अब ये यहाँ देखिए आपका जॉन स्मिथ नाम लिखा हुआ यानी जो कैंडिडेट है, अभ्यर्थी है, उसका नाम और फोटो, और यहाँ लिखा हुआ इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस मीन्स निर्देश। निर्देश हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहते हैं, उनको हम बदल सकते हैं। पहले CBT टेस्ट में मैंने आपको बताया था। तो ये सबसे पहले आपको काम क्या करना है, ये जो इंस्ट्रक्शंस है यानी निर्देश है उनको केयरफुली पढ़ लेना है। तो जैसे डेमो टेस्ट है तो बीस मिनट का टेस्ट है, बीस प्रश्न इसमें दिए जा रहे हैं। आपकी जो परीक्षा होना है पॉलीटेक्निक की, पचास प्रश्न रहेंगे, आपको डेढ़ घंटे का यानी नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा, तो वो आपका लिखा होगा। फिर ये सारा चीज़ लिखा है कि ये अगर ऐसा आ रहा है तो आपको इसमें मतलब क्वेश्चन आपने विजिट नहीं किया है, रेड से है तो आपने आंसर नहीं दिया है, ग्रीन से है तो आपने उत्तर दे दिया है। अगर ये आपका बैंगनी रंग से दिख रहा है और सर्कल में है तो इसका मतलब है कि आपने उत्तर नहीं दिया है और उसको रिव्यू के लिए मार्क कर दिया है। और यदि टिक भी लगा है ये सर्कल के बैंगनी कलर में तो इसका मतलब है आपने टिक मार्क लगा दिया है, उत्तर दे दिया है, लेकिन इसको रिव्यू के लिए मार्क किया है। तो ये सब सारा आप जब पूरा पढ़ लेंगे, सब समझाया गया है पूरा, आप हिंदी में उसको करके पढ़ लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर देखिए, ये इसमें आपको यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर थोड़ा पूरा अच्छे से दिखता नहीं है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट आप बढ़ेंगे। तो ये हम इस पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर नीचे आ गया ये जो आपका डिस्क्लेमर होता है कि वो बताता है, तो यहाँ पर आपको इसको सेलेक्ट करना रहेगा, बॉक्स को चेक करना रहेगा। तो इसमें लिखा रहता है कि मैंने निर्देशों को अच्छे से पढ़ लिया है, जो कंप्यूटर और हार्डवेयर मुझे मिले हैं वो अच्छी कंडीशन में है, चल रहे हैं, मैंने कोई निषेध वाले जो सामान है जैसे मोबाइल है नहीं अपने पास रखा है, यदि मैं गलत काम करते हुए कोई डिस, कोई अगर पाया जाता हूँ तो मेरे खिलाफ एक्शन ले लिया जाए, परीक्षा से बैन कर दिया जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बॉक्स को चेक करने के बाद, चाहे टिक करने के बाद आप I am ready to begin, मैं शुरू करने के लिए रेडी हूँ, इस पर क्लिक कर दिया। ये देखिए प्रोसेसिंग हो रहा है। तो अब मेन फॉर्म देखिए खुल गया। तो यहाँ पर देखिए जो लिखा है, आप यहाँ पर देखिए सबसे पहले ग्रुप वन लिखा है। तो ग्रुप वन आपका जब टेस्ट होगा तो आपका ग्रुप वन की जगह हो सकता है आपका जो ब्रांच का नाम है वो लिखा हो, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग यहाँ पे लिखा, यहाँ पे आपका लिखा हो सकता है जो आपका विषय है, सब्जेक्ट का नाम। तो ये आपकी ब्रांच और सब्जेक्ट का नाम ये कहीं ना कहीं आपका लिखा आएगा। टाइम बीस मिनट का था, देखिए ये जो है टाइमर यहाँ पर चलता है। तो बीस मिनट में आपका समय शुरू हो गया। अब आपको सीधा शुरू कर देना है। तो उन्नीस मिनट तैंतीस सेकंड बचे, टाइम कम होता चला जा रहा है। बीस प्रश्न है लगातार। अब ये प्रश्न देखिए यहाँ पे दिख रहे हैं लाइन से, एक दो तीन चार, यहाँ आप करेंगे स्क्रॉल तो ये दिख रहे हैं। देखिए बीस प्रश्न थे, बीस मिनट का समय दिया गया, तो ये बीस प्रश्न इस तरह से। अभी पहला प्रश्न खुलकर अपने आप आया है जो आपके पास, तो उस प्रश्न में आप देखिए ध्यान से कि कहीं भी आपको जो है तो रेड से दिख रहा है, इसका मतलब है कि आपने इसको ए, वो नहीं किया है, इसको अटेम्प्ट नहीं किया है, यानी इसका आंसर नहीं दिया है। तो यदि जब आप इसका आंसर दे लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये बैंगनी रंग में कब दिखता है, इसको मैं डेस्कटॉप साइट को मोड को कर रहा हूँ ताकि इसमें करने में आपको आसानी रहेगी। आप भी डेस्कटॉप मोड में कर लीजिएगा जैसे मैंने आपको किया है। तो इसमें नेक्स्ट जाते हैं, तो इसमें टिक करके मैं आपको ये दिखा चुका हूँ, I am ready to begin.
तो ये डेस्कटॉप व्यू में किया है तो ज़्यादा क्लियर दिख रहा है, तो सारी चीज़ें वही है। टाइमर फिर से शुरू हो गया। तो क्वेश्चन नंबर वन है, ये दूसरा मेडिकल फील्ड से रिलेटेड है, तो हमको प्रश्न क्या आ रहे हैं उससे मतलब नहीं है, क्योंकि डेमो टेस्ट है तो आपके विषय से संबंधित ही प्रश्न उसमें आएंगे। तो इसमें जो भी आंसर है आप टिक कर देंगे। जैसे अब मैंने पहला टिक कर दिया आंसर, तो यहाँ देखिए आ रहा है सेव एंड नेक्स्ट, ये जो आपका आ रहा है यहाँ पर, ये सेव एंड नेक्स्ट ये नीचे आता है। तो आपको क्या करना है, ये यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट लिखा है ग्रीन से, तो इसको क्लिक कर देंगे तो आगे बढ़ जाएंगे। तो देखिए पहला वाला जो आपका प्रश्न था वो ग्रीन से हो गया, यानी आपने इसका उत्तर दिया। दूसरा फिर रेड से आ रहा है, आप उत्तर दे देंगे तो ये भी ग्रीन हो जाएगा। सेव एंड नेक्स्ट, यानी सेव कर दिया, नेक्स्ट में दूसरा भी ग्रीन से हो गया। अब मान लीजिए सपोज करिए इसका मैं उत्तर नहीं देना है, लेकिन mark for review and next, ये देखिए, तो मैंने तीसरे वाले को क्या किया, मार्क फॉर रिव्यू, यानी रिव्यू के लिए मैंने मार्क कर दिया कि मैं इसको बाद में रिव्यू करूंगा, देखूंगा कि मुझे क्या उत्तर देना है। तो ये तीसरा प्रश्न जो था वो बैंगनी रंग में वृत्त में यानी सर्कल में आ गया। तो ये पहचान है कि तीसरे को आपको देखना है, ये आपको प्रश्न दिखते हैं सामने। चौथा नंबर फिर अपने आप आ गया, जो उत्तर देना चाहते तो मान लीजिए उत्तर दे दिया इसका, लेकिन मुझे अभी डाउट है कि इसको मैं देखूंगा बाद में, पता नहीं मैंने सही उत्तर दिया है कि नहीं, तो mark for review and next कर देंगे जब उत्तर लगा के। तो देखिए सर्कल में जो ये था आपका बैंगनी रंग का, वो टिक मार्क भी हो गया, सही का निशान, यानी आपने टिक कर दिया इसको, लेकिन रिव्यू करना है। तो इसका ये मतलब होता है। इसको कई जगह जो पहला वाला CBT टेस्ट था मैंने उसमें बताया था, तो वो उसमें बुक मार्क करके लिख कर आता था, तो वो एक ही चीज़ है, बुक मार्क कर लीजिए प्रश्न को या आप रिव्यू कर लीजिए, वो एक ही चीज़ होती है। तो आज सॉफ्टवेयर में ये चेंजेस कुछ कुछ होते हैं जो छात्र मुझसे पूछ रहे थे। तो पांचवा आ गया। अब डायरेक्ट यदि किसी प्रश्न में आपको जाना है, जैसे आपको बीच में स्किप करना है तो मतलब नहीं होता, एक एक प्रश्न में सिस्टमेटिक जाना चाहिए, लेकिन जिस प्रश्न में आप क्लिक कर देंगे वो प्रश्न में आप वहां पर पहुंच जाएंगे। तो इसका उत्तर दे देते हैं मान लीजिए, तो सेव एंड नेक्स्ट कर दिया। अब यदि इसका उत्तर मैं नहीं देता हूं तो ये रेड से ही रहेगा, नेक्स्ट प्रश्न आ जाएगा। सातवां आगे छठा देखिए रेड से ही दिखा रहा है और ये सातवां पहुंच गया क्योंकि हमने इसका उत्तर नहीं दिया है। तो इस तरह से करते जाइए, आगे बढ़ते जाइए, सेव एंड नेक्स्ट। पूरे आप जब उत्तर दे लेंगे सारा, मान लीजिए बीस उन्नीस में पहुंचना है तो उन्नीस का आप दे दीजिए, जो भी आप है सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। और देखिए बाद में जब सारे प्रश्न आप कर लेंगे, जो प्रश्न आप टिक कर चौदहवें पे क्लिक कर दिया सेव एंड नेक्स्ट, ये है, नहीं दिया तो आपका रेड से दिखाएगा, उत्तर दे दिया सेव एंड नेक्स्ट कर दिया तो ग्रीन हो जाएगा। ये देखिए, तो ये इस तरह से आना। अब जो रिव्यू करने का, मान लीजिए चौथे में ये साफ दिख रहा है, इससे पता चलता है कि हमारे इसको रिव्यू किया है, टिक तो लगाया है तो ये, लेकिन मैंने इसको रिव्यू करना है। चौथे नंबर पर क्लिक करेंगे, देखिए वो चौथे नंबर का प्रश्न खुल गया। अब आप जो सही उत्तर यही है तो ठीक है, सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए, नहीं है तो ये लगा दीजिए। मान लीजिए आपको लगता है ये सही उत्तर है तो सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए, ये तो वो हट गया। देखिए अब आप चौथे नंबर का ग्रीन हो गया, यानी आपने उत्तर दे दिया। तीसरे नंबर का रिव्यू करना था तो तीसरे नंबर का मैंने खोल लिया तो उसको मैंने उत्तर लगा दिया और सेव एंड नेक्स्ट कर दिया।
तो ये अब आपने पूरा बेटा प्रोसेस को समझा और ये टाइमर ज़रूर सामने आपके चलता रहता है, तो इसको ज़रूर आपको ध्यान देना है। देखिए टाइम लेफ्ट सत्तर मिनट दो सेकंड, और जब सब लास्ट में हो जाए, आपका पूरा समय हो जाए, अच्छे से रिव्यू हो जाए पूरा, आप देख लीजिए कि पूरे प्रश्न जितने हैं आपने सॉल्व किए हैं, सारे ग्रीन से कि हैं कि नहीं है। यदि माइनस मार्किंग है तो आपको सोच समझ के उत्तर देना चाहिए, यदि माइनस मार्किंग नहीं है तो सभी प्रश्नों पर आप टिक लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए क्या आपके इंस्ट्रक्शंस में निर्देश में दिए गए हैं, माइनस मार्किंग है या नहीं है, उसी हिसाब से प्रश्नों को सॉल्व करिए। यदि माइनस मार्किंग है तो जितने प्रश्नों का सही से उत्तर पता है उन्हीं के उत्तर हमको देने चाहिए, बाकी के उत्तर हमको नहीं देना चाहिए। तो ये टाइम लेफ्ट बेटा बता रहा है साफ साफ, ये देखिए टाइम लेफ्ट, ये जो टाइमर चलता है इसको ज़रूर ध्यान देना है। ये आपको सामने बताता है कि टाइम कितना बचा है, और ये आपका सामने प्रश्न रहते हैं, ये बताते हैं कितने आपने अटैम्प्ट कर लिए हैं, कितने बचे हैं, और समय के हिसाब से आप उनको मैनेज करिए। अगर समय आपका तेज़ी से निकल रहा है कम प्रश्न में, तो तेज़ी से उनको करना आप शुरू कर दीजिए। तो इस तरह से बच्चों आपने देखा कोई भी सॉफ्टवेयर हो, कोई भी हो, जब सबमिट करना हो लास्ट में तो इसको सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। तो ये फिर कह रहा है कि इतने जरिए सब्जेक्ट का नाम लिखा है, general medicine and paediatrics, number of question बीस, आपने आंसर्ड आठ का दिया, नॉट आंसर्ड पाँच, यानी पाँच का उत्तर नहीं दिया, mark for review zero, answer mark for review zero, not visited सात, यानी सात क्वेश्चन को आपने नहीं किया है। वो आंसर आप, आप पूछ रहा है कि चेतावनी कह रहा है कि are you sure to submit this group, आप सबमिट करना चाहते हैं तो यस कर दीजिए, नहीं करना चाहते बैक जाते हैं तो नो कर दीजिए। तो हमको सबमिट नहीं करना है तो नो कर देंगे तो फिर वहीं पहुंच जाएंगे। तो बाकी प्रश्न बचे उनको कर लीजिए, टाइम आपके पास पर्याप्त ही है। और यदि सबमिट करना है तो सीधे यस पे क्लिक कर देंगे, तो यस कर दिया। फिर वो एक बार चेतावनी पूछ रहा है कि यदि आपको dear candidate thank you please note that ये exam is about to be submitted, फिर कह रहा है कि बिल्कुल सबमिट होने वाला है, लास्ट चांस है, okay to proceed further, okay कर देंगे तो एग्जाम सबमिट हो जाएगा, और नहीं कैंसिल कर दीजिए इसको तो फिर वही एग्जाम में पहुंच जाएंगे। तो आप कैंसिल कर दीजिए यदि एग्जाम में जाना है। हमारे पास हम तो करके देख रहे हैं, डेमो है, तो इसलिए मैं आप ये सारा आप करके देखिएगा प्रैक्टिस। तो हम ओके कर देते हैं, सबमिट हो गया, देखते हैं क्या आता है। ये देखिए, dear candidate you have now successfully completed the exam, please click on the below button to exit. Exam exit exam कर देंगे तो आपकी विंडो बंद हो जाएगी। तो इस तरह से कोई भी सॉफ्टवेयर हो, कोई भी एजेंसी कराए, जो बेसिक सिस्टम होता है वो आपका इसी तरह से होता है। शुरुआत आपको मिलेगी लॉगिन आईडी पासवर्ड से, वो आपको एंटर करके एंटर करना रहेगा, पूरा सिस्टम इस तरह से खुल जाएगा। जो शोर कर, करने वाली चीज़ें हैं, कौन सा आपने कर लिया ग्रीन से दिखाएगा, नहीं जो सॉल्व किए हैं रेड से दिखाएगा, और जो, जो भी इंडिकेटर्स हैं वो आपको उसमें शो होते रहेंगे, टाइमर दिखाएगा, आप सॉल्व करते जाइए, सबमिट करते जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से बच्चों आपने देखा, इसकी भी प्रैक्टिस आप कर लीजिए। ये UPSC वाला जो सिस्टम है उसका ये डेमो टेस्ट है, तो वो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं इसकी दे दे रहा हूँ। तो वीडियो देखने के बाद आप उस पर क्लिक करिए और इससे बिल्कुल अभ्यस्त हो जाइए। डेमो टेस्ट से बिल्कुल आपको डरना घबराना नहीं है, इसको बिल्कुल यूज टू हो जाइए कि बिल्कुल हम जब भी CBT टेस्ट हो हम आसानी से कर सकते हैं। तो बच्चों आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा? यदि मेरे वीडियो आपको अच्छे लगते हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह के उपयोगी और वीडियोस के साथ मैं आपके फिर आपसे मिलूँगा। आपका दिन शुभ हो।